अध्याय छे क्या तुम में से किसी को ये हियाब है कि जब दूसरे के साथ छगड़ा हो तो फैसले के लिए धर्मियों के पास जाए और पवित्र लोगों के पास ना जाए क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र लोग जगत का नयाय करेंगे सो जब तुम्हें जगत का नयाय करना है तो क्या तुम छोटे से छोटे जगड़ों का भी निरनाय करने के योग नहीं क्या तुम नहीं जानते कि हम स्वर्गदूतों का नयाय करेंगे तो क्या सांसारिक बातों का निरनाय ना करें सो यदी तुम्हें सांसारिक बातों का निर्णाय करना हो, तो क्या उन्हीं को बैठाओगे, जो कलीसिया में कुछ नहीं समझे जाते हैं, मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ, क्या सचमुच तुम में एक भी बुद्धिमान नहीं मिलता, जो अपने भाईय का निर्णाय कर सके, वरन भाई-भाई में मुकदमा होता है, और वो भी अविश्वासियों के सामने, बरन तु सचमुच तुम्हें बड़ा दोश तु यह है, कि आपस में मुकदमा करते हो, तुम अन्याय क्यों नहीं सहते, अपनी हानी क्यों नहीं सहते disappoint।, वरन अन्याय करते और हानी पहुचाते हो और वो भी भाईयों को क्या तुम नहीं जानते कि अन्याई लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे थोखा ना खाओ ना वेश्यागामी ना मूर्ति पूचक ना परिस्त्रिगामी ना लुच्चे ना पुरुष्कामी ना चोर ना परन्तु तुम प्रभु यिशु मसी के नाम से और हमारे परमेश्वर के आत्मा से धोए गए और पवित्र हुए और धर्मी ठहरे सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं परन्तु सब वस्तुएं लाग की नहीं सब वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं परन्तु मैं किसी प्रभु के लिए और प्रभु ने अपनी सामर्थ से प्रभु को जिलाया और हमें भी जिलाएगा कया तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह मसी के अंग हैं तो क्या मैं मसी के अंग लेकर उन्हें वेश्या के अंग बनाऊं कदाप इनए क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगती करता है वो उसके साथ एक तन हो जाता है क्योंकि वो कहता है कि वे दोनों एक तन होंगे और जो प्रभु की संगती में रहता है वो उसके साथ एक आत्मा हो जाता है वे अभी पाहिति चार करने वाला अपनी ही देह के विरुद्ध पाप करता है, क्या तुम नहीं जानते हैं, कि तुम्हारी देह पवयतरात्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है, तुम अपने नहीं हो क्योंकि दाम देकर मोल लिये गए हो इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो